Hello everyone, steno with Arihant YouTube channel पर आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हमारे चैनल पर आपके लिए RTI सीरीज़ प्रारंभ की गई थी, जिसमें हमारी ओर से डिपार्टमेंट के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी जाती है, work profile, promotion, location and other जो भी इम्पोर्टेंट फैक्टर होते हैं उसके बारे में हम आपको बताते हैं, जो आपको प्रेफरेंस फिल करने में आपकी मदद करेंगे। चलिए, आज हमारे जो दो डिपार्टमेंट्स पे हम बात करेंगे, पहला डिपार्टमेंट है CGDA, control general defence account, दूसरा है ICG, INDIAN COAST GUARD। ये दोनों डिपार्टमेंट्स की मैं बात करूं, ये दोनों ही डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का नाम जैसे ही आता है, आप लोगों के अंदर एक उत्सुकता जाग जाती है, आप लोगों के अंदर एक कन्फ्यूज़न भी पैदा हो जाता है, क्या इनमें किस तरह की पाबंदियां रहती हैं, किस तरह के क्या वर्दी मिलती है या नहीं मिलती, ये सब चीज़ें हम आपके डिस्कस करेंगे। चलिए, सबसे पहले हम बात करेंगे CGDA, control general defence account. इसके पहले मैं वर्क प्रोफाइल की बात कर लूँ तो ये जैसा कि मैं बता चुका हूँ, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आता है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस यानी एमओडी के अंदर ही आता है। इसमें बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ नहीं होती, किसी भी तरह के रेस्ट्रिक्शंस इसमें नहीं पाए जाते। प्रमोशन की बात करूं तो 10 साल में 4200, जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूं, 80 टू 90% डिपार्टमेंट्स में 8 टू 9 ईयर, 10 ईयर के आसपास ही आपको देखने को मिलता है। तो इसमें भी आपका जो वर्क प्रमोशन है वो थोड़ा सा स्लो ही देखने को मिलेगा। इसके बाद सेकंड बात आती है इसकी vacancy की। तो इस बार इसमें जो vacancy हैं 87 vacancy रिपोर्ट की गई हैं, 37 UR, 23 OBC, 13 vacancy SC में है, 6 vacancy ST में और 8 vacancy EWS में। इस तरह से टोटल 87 vacancy रिपोर्ट की गई हैं। चलिए, इसके बाद बात करें इसके STATEWISE vacancy को लेकर, तो इसकी आप STATEWISE vacancy आप देख सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर दे रहा हूँ ताकि आप अच्छे से देख सकें। थोड़ा सा लेटर जो है इस तरह से ब्लर है, बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं आ पाया है। चलिए, इस पे आप देख पा रहे होंगे आंध्र प्रदेश के अंदर इसमें कोई vacancy नहीं है, अरुणाचल प्रदेश में भी कोई vacancy नहीं है, असम में एक जनरल, एक ओबीसी और एक एससी की vacancy है।
बिहार के अंदर चार पाँच वैकेंसी, जो कि सभी कैटेगरी में एक एक वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। दिल्ली की बात करूँ इसमें, ये देखिए आप, दिल्ली को मैं मार्क कर दे रहा हूँ, जिसमें आप देख सकते हैं नौ वैकेंसी यूआर, आठ वैकेंसी ओबीसी, चार एसटी, एक वैकेंसी एसटी और तीन वैकेंसी ईडब्ल्यूएस की है। इसमें ईएक्सएम की भी तीन वैकेंसी हैं, ओएच की भी एक वैकेंसी, टोटल दिल्ली में पच्चीस वैकेंसी हैं। तो जिनके कम मार्क्स हैं वो उसको प्रेफर कर सकते हैं। लेकिन इस डिपार्टमेंट्स के बारे में एक बहुत अच्छी चीज़ मैं अभी लास्ट में बताऊंगा, जो थोड़ी सी प्रॉब्लम दे सकती है, उसे अच्छी नहीं कहना चाहिए, वो बेकार चीज़ है इस डिपार्टमेंट के बारे में। उसके बाद गोवा दमन दीव में कोई वैकेंसी नहीं, हिमाचल में कोई वैकेंसी नहीं, जम्मू में दो वैकेंसी है, तेरह वैकेंसी महाराष्ट्र दादर एवं नगर हवेली में है, मध्य प्रदेश में इसमें तीन वैकेंसी हैं। उसके बाद ये पूरा नॉर्थ ईस्ट वाला जो रीजन है, ये आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट खाली है, यहाँ पर कोई वैकेंसी नहीं है। पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ में एक वैकेंसी पाँच हैं। इस तरह से आप पूरा चेक कर सकते हैं। चलिए मैं इसको रेज कर दे रहा हूँ ताकि आप क्लियरिटी से देख पाएँ। चलिए इसके बाद हम बात करेंगे, जैसा कि मैंने बताया इसमें सत्तासी वैकेंसी हैं जो कि आपकी रहेंगी। इस डिपार्टमेंट्स को चुनने से पहले एक बात का आपको ध्यान रखना होगा, ये डिपार्टमेंट आपसे प्रेफरेंस नहीं लेता। जब आपको ये डिपार्टमेंट अलॉट हो जाएगा, इसके बाद ये डिपार्टमेंट आपको रैंडमली पोस्टिंग देता है। इस डिपार्टमेंट की जो सबसे नेगेटिव पॉइंट की बात करूं तो ये यही होगा कि ये आपको रैंडमली अलॉटमेंट देगा, ठीक है ना। तो ये रैंडमली अलॉट करता है आपको, तो ये इसमें आपके पास ये रहेगा। यदि आप ये सोच के ले रहे हैं कि इसमें वैकेंसी है तो हो सकता है कि आपको तेलंगाना, तमिलनाडु में जो वैकेंसी है वहाँ जाना पड़े, लेकिन ये डिपार्टमेंट्स आप कंसीडर कर सकते हैं। मैं आपको इसके बारे में बता चुका हूँ, प्रमोशन एंड अदर। चलिए तो आज का हमारा जो सेकंड डिपार्टमेंट है हम उसकी बात करेंगे। आज का जो हमारा सेकंड डिपार्टमेंट है वो है आईसीजी, INDIAN COAST GUARD। जैसा कि आप नाम से जानते हैं, इसकी वैकेंसी कोस्टल एरियाज़ में ही ज़्यादा होती हैं। वर्क प्रोफाइल नॉर्मल होता है, हिंदी वालों के लिए यहाँ पर वर्कलोड थोड़ा सा और कम होता है।
इन डिपार्टमेंट्स की प्रमोशन की बात करूं, INDIAN COAST GUARD में 10 साल में 4200 की ही जानकारी मिलती है। वर्क प्रोफाइल, वर्क कल्चर नॉर्मल है, कोई ज़्यादा टेंशन लेने वाली इनमें बात नहीं है। ऑलमोस्ट अच्छा डिपार्टमेंट कह सकते हैं। बस प्रॉब्लम इसमें एक ही है कि कोस्टल एरियाज़ में आपकी पोस्टिंग होती है और इस डिपार्टमेंट का भी जो नेगेटिव पॉइंट है वो है रैंडमली अलॉटमेंट। इसमें ऐसा नहीं है कि आप ये सोच के लें कि यहाँ vacancy है तो आपको यही मिल जाए, वो ऑफिसर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपको कहाँ भेजते हैं। इसमें आ, एक, एक पॉइंट मैं आपको बताना भूल गया हूँ, मैं इसको कल एक बार रिपीट कर दूँ। इस डिपार्टमेंट में पोस्टिंग के बाद भी आपके ट्रांसफ़र होते रहते हैं डिपार्टमेंट की ओर से ही। इस बात को भी आपको इसमें ध्यान रखना है CGDA में। सेम ICG में भी ऐसा है कि आपको लगभग 4 टू 5 ईयर सर्विस के बाद दूसरी लोकेशन पे भेजा जाता है। ऐसी इंफॉर्मेशन हमारे पास प्राप्त हुई है कि इसके भी आपके ट्रांसफ़र्स होते रहते हैं, यानी कि ये डिपार्टमेंट्स में ट्रांसफ़र ओपन है। यदि आप कहीं और हैं तो आप अपने ट्रांसफ़र, अ, लगभग आफ्टर 3 ईयर सर्विस के बाद करा सकते हैं। चलिए इसकी vacancy की बात करूं तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे टोटल 8 vacancy हैं, यानी कि जो DOPT में 5 vacancy थी उसमें से 3 vacancy ऐड होकर आई हैं, जिसमें आप vacancy देख सकते हैं 2 UR, 3 OBC और 3 EWS, टोटल 8 vacancy हैं। रीजन वाइज बात करें, चलिए रीजन वाइज यदि मैं बात करूं, सबसे पहले मुंबई जोन में 2 vacancy, चेन्नई जोन में 2 vacancy, पोर्ट ब्लेयर पर 1 vacancy है, कोलकाता रीजन 2 vacancy और गांधीनगर 1 vacancy. इस तरह से टोटल आपकी 8 vacancy रिपोर्ट की गई हैं। और मैं आपको एक चीज़ बता चुका हूँ, ये दोनों ही डिपार्टमेंट CGDA एंड ICG, ये दोनों ही डिपार्टमेंट आपके मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे MES हो, BRO हो, ये सभी department almost ministry of defence के अंदर आते हैं। तो थोड़े से रेस्ट्रिक्शंस इनमें देखने को मिलते हैं। लेकिन यदि मैं इन 3 डिपार्टमेंट्स की बात करूं तो यहाँ से देखिए डेपुटेशन पे आप कहीं से भी जा सकते हैं, पर इनके थ्रू आप मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में भी जा सकते हैं ईजिली। इसका भी एक प्रॉब्लम कहना चाहिए कि प्रोविजनल है, आप जब कंप्लीट कर लेते हैं या नहीं भी करते हैं तो आप यहाँ से डेपुटेशन पे आप मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस पर जा सकते हैं। चलिए, फ़िलहाल यही इन्फॉर्मेशन थी हमारे पास जो हम आप तक पहुंचाना चाहते थे। यदि कोई भी गलती हमारी ओर से या कोई भी मिस इन्फॉर्मेशन पहुंचती है तो उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि आपको किसी भी तरह की मिस इन्फॉर्मेशन ना दें। लेकिन कई बार क्या होता है, ये कुछ डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं जिनके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी अवेलेबल नहीं है, तो हम भी हमारे ग्रुप में से जुड़े हुए मेंबर्स के थ्रू जो जानकारी मिलती है, कुछ सिलेक्टेड लोगों से बात होती है, उन लोगों के द्वारा जो जानकारी बता दी जाती है वही जानकारी हम आपके सामने रखते हैं। तो हमारी ओर से लगभग अभी पाँच से छः दिन से कंटिन्यू STATEWISE VACANCY को लेकर एक सीरीज़ चलाई जा रही है। यदि ये आप वीडियो सीरीज़ पसंद आती है तो आप वीडियो लाइक ज़रूर करें। हम बस आपसे यही रिक्वेस्ट करते हैं कि आप वीडियो लाइक करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोग शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा आप लोग शेयर करेंगे हमें लगेगा कि आप, हम आपकी हेल्प कर पा रहे हैं। आप भी इतनी हेल्प हमारी कीजिए ताकि हम आपको और भी आगे साथ दे सकें। चलिए, thank you for watching this video. जय हिंद।